तो हे गाइस कैसे हो आप लोग आई होप का आप सभी लोग बनिया होंगे तो इस वीडियो पर मैं आप इस तरह का गेमिंग यूटुब बेनर बना के दिखाना वाला हूँ एंड इस तरह का बेनर बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लेंगे तो आप भी इस तरह का बेनर बनाना बहुत ही आसान तरिक से सीख जाएंगे तो गाइस इस वीडियो को एंड तक देख लेना ठीक है एंड इस वीडियो को सुर स्क्राइब करना तो प्री होता है तो करदना गाइस ओके तो चलो फिर बिना किसी देरे के एडिटिंग को हम शुरू कर लेते हैं अब आपके तो गाय सबसे पहले आपको पिकस्ट अपलिकेशन ऑपन कर लेना है ठक है देनी इसके बाद आपको एक बेनर साइच वैग्ड़ाउंड को एडिक कर लेना है ठिक है एंड यह वाला बेक्ग्राउंड का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में मिल जाएगा तो वहाँ से अपलोग डाउनलोट कर लेना ओके तो इसके बाद एड़ फोटो पर किलिक करके और एक बेक्ग्राउंड को एड़ित कर दना है एंड इस बेक्ग्राउंड को थोड़ा सा क्रॉप कर लेना है यहां से ओके तो क्रॉप करने के बाद इसको यहां पर एड़ कर दना है ठीक है तो यहां पर हमारा डन हो गया है इसके बाद फिर से add photo पर click करके आप अपने photo को या फिर आपने logo को add कर देना है अगर आपको logo पहले से बना वाए तो आप इसको भी add कर सकते है बट यहाँ पर मेरा logo नहीं है तो मैं अपने photo को add कर लता हूँ लोगो को add कर देना है बाट यहाँ पर मेरा logo नहीं है यह तो मैंने बता दिया था आपको तो मैं अपने photo को दूबरा से add करूंगा देन इसके बाद इस photo को color को मैं change करूंगा तो इसके लिए मैं effect icon पर click करके यहाँ पर मैं color icon पर click कर लता हूँ देन इसके बाद यहां पर आपको यू ओप्सन देखने को मिल जगा तो इस पर आपको डबल टेप कर देना है देन इसके बाद इसके कलर की अमाउंट को मैं बढ़ा लेता हूँ ठीक है और इरेज आइकन पर क्लिक करके स्कीन को उपर जो कलर चेंज हुआ है इसको मैं रिमूप कर लता हूँ यहां से ठीक है ओके तो गाइस स्कीन से उपर मैंने कलर को रिमूप कर लिया देन इसके बाद मैं उपर से राइट कलिक कर लता हूँ ठीक है देन इसके बाद इसके ब्लेंड मोट को यहां से चेंज कर लता हूँ मैं तो इसके ब्लेंड मोट को मैं लाइट पर रख देता हूँ ठीक है जिससे फोटो हमारा लोगो की तरह ही दिखेगा एपने photo या फिर logo जो भी हो इसको side पर add कर दना है ठीक है इसके बाद erase icon पर click करके हलका सा side area से इसको erase कर दना है ठीक है and brush की hardness को zero करके आपको erase कर दना है ठीक है ओके तो guys banner पर हमारा logo भी add हो चुका है इसके बाद उपर से आपको right click कर दना है इस बाद आपको text icon पर click करके अपने YouTube channel के name को लिख देना है तो मैं अपने name को लिख देता हूँ एंड लिखने के बाद एक बढ़िया सा font इसमें add कर दना है तो मैं अपने font को यहाँ से change करूँगा इस वाला icon पर click करके और इसके बाद मैं mark font पर click कर लता हूँ तो यहाँ पर मैंने जितने भी font को add किया था वो सभी 100 हो जाएगा और यहाँ पर आप add font पर click करके font को add कर सकते हैं fix art में ओके तो guys मैं इस font को use कर लता हूँ और यह वाला font का link आपको इस वीडियो के description box पर मिल जाएगा तो देख लेना ठीक है तो font को change करने के बाद color को यहाँ से change कर लेना है तो इस टोक icon पर click करके border को यहाँ से create कर लेना है और border पर भी वही वाला color add कर देना जिस color का font को add किये हैं ओके तो इसके बाद उपर आपको plus icon पर click कर देना है या फिर screen पर touch कर देना है तो इसके बाद आपको फिर से text icon देखने को मिल जाएगा तो text icon पर click करके यहाँ पर आपको लिख दिना है gaming width और यहाँ पर आपको इस तरह के से x पर छोड़ के लिख दिना है ओके तो इसके बाद इस font को change कर लेना है यहाँ पर आपको अलग font को use कर लेना ठीक है देन इसके बाद color को भी change कर लेना है और इसको अपने name के उपर यहाँ पर add कर देना ठीक है ओके तो guys यहाँ से मैं color को जल्दी से change कर लेता हूँ तो यहां पर हमारा डन हो गया है इसके बाद अपने नेम के उपर थोड़ा सा एक सेड़ो को create कर लेना है तो इसके लिए आपको add photo पर click करके एक PNG को add कर दिना है और इस PNG के color को अप लोग black कर दिना तो dot काहाँ से करना है आपको यह तो अपको अपको सभी को पता होगा अगर आपको नहीं पता है तो आप लोग effect icon पर click कर दिना एठीक है देNE यहां पर आपको color icon पर click कर देना है एंद इसके बाद वार्ट एंड ब्लेक ऑप्षन पर डबल टेप कर दDcast औंज इसकी वाइट को जीरो कर दोना ठीक तो यह हमारा ब्लेक हो जाएगा एंड इसको अपने नम कर डाउंसाइड पर एड़ करके इसकी उपा सिटी को थोड़ा सा कम कर देना है ऎरड इसके बात आपको serage आयेकौन पर क्लिक करके side वाला एरिया को इस तरह कारे करदने ठीक है कि अंठ अपने नेम के वड़़ जो एक्ट आया हुआ एड़ कर दना है एंड इसकी color को अब लोग यहां से change भी कर सकते है एंड social media के png को आप किसी भी site पर एड़ कर सकते है बट मैं guys यहां पर मैं इसको एड़ कर लता हूं ठीक है ओके तो add photo पर click करके एक आखरी png को एड़ कर दना है अगर आप इसको add करना नहीं चाते है तो भी चलेगा बट यहां पर मैं आपको एक बार दिखा देता हूं तो यही वाला png इसको full screen करके उपर से done कर दना है तो यह कुछ इस्तिर का दिखेगा अपना banner ओके तो guys finally यहां पर हमारा banner ready हो चुका है I hope आपको यहाला editing पसंद आ गया होगा और अगर अभी तक अपने इस channel को subscribe नहीं किये तो कर दना और bell icon को all पर भी click कर दना और इसके साथ ही इस video को like करना मत भूलना ठीक है और यह तीनों चीज करना एकदम free होता है तो कर दना guys ठीक है ओके तो अपने banner को यहाँ से save कर लेना ठीक है अगर आप अपने YouTube channel के लिए एक gaming logo बनाना चाहते है तो आप लोग यह वाला वीडियो पर click करके इसको भी देख सकते है तो चलो फिर आज के लिए इतना है बाई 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 टेक केर